कहानी, धूर्तों की कला। बड़े बड़े बुद्धिमान लोग भी धूर्तों की कला में फंस जाया करते हैं। महर्षि गौतम के आश्रम के पास एक ब्राह्मण निवास करता था। ब्राह्मण वेद पाठी था। वो दिन रात वेदों को पढ़ने पढ़ाने में लगा रहता था। एक बार ब्राह्मण के मन में यज्ञ करने का विचार उत्पन्न हुआ। वो यज्ञ के लिए सामान खरीदने के लिए एक नगर में गया। उसने सब सामान तो खरीदा ही, बलि के लिए एक बकरा भी खरीदा। ब्राह्मण बकरे को कंधे पर लाद कर अपने आश्रम की ओर चल पड़ा। संयोग की बात, मार्ग में तीन धूर्तों ने ब्राह्मण को देखा। ब्राह्मण के कंधे पर बकरे को देखकर धूर्तों ने आपस में विचार किया, चाहे जैसे भी हो, ब्राह्मण को मूर्ख बनाकर उससे बकरा ले लेना चाहिए। तीनों धूर्तों ने ब्राह्मण को मूर्ख बनाने के लिए एक युक्ति सोच ली। उस युक्ति के अनुसार तीनों धूर्त मार्ग में एक एक मील की दूरी पर खड़े हो गए। ब्राह्मण जब प्रथम धूर्त के पास पहुँचा तो वो ब्राह्मण की ओर देखता हुआ बोला, ब्राह्मण देवता, कंधे पर कुत्ते को लादे हुए कहाँ जाओगे? धूर्त की बात सुनकर ब्राह्मण मन ही मन झल्ला उठा, कैसा मूर्ख है ये आदमी जो बकरे को कुत्ता कह रहा है? ब्राह्मण बोल उठा, बड़े मूर्ख हो तुम, मेरे कंधे पर तो बकरा है, तुम उसे कुत्ता बता रहे हो, अंधे हो क्या? धूर्त बोला, बड़े विचित्र आदमी हो तुम, कंधे पर कुत्ता लादे हुए हो और बकरा बता रहे हो, जान पड़ता है बुद्धि भ्रष्ट हो गई है। ब्राह्मण ने धूर्त की बात पर ध्यान नहीं दिया, वो आगे बढ़ गया। जब दूसरे धूर्त के पास पहुँचा तो वो भी बोला, ब्राह्मण देवता, कंधे पर कुत्ते को लादे हुए कहाँ जाओगे? ब्राह्मण बोल उठा, मेरे कंधे पर कुत्ता, ये क्या कह रहे हो? धूर्त बोला, ठीक ही तो कह रहा हूँ, कुत्ता नहीं तो और क्या है? विचित्र आदमी हो, तुम्ही ने अपने कंधे पर कुत्ता लाद रखा है और तुम्ही को नहीं मालूम है। ब्राह्मण के मन में संदेह उत्पन्न हो उठा। वो सोचने लगा, पहले आदमी की तरह ये दूसरा आदमी भी कह रहा है कि मेरे कंधे पर कुत्ता है, कहीं कंधे पर कुत्ता ही तो नहीं है। हो सकता है बकरे के मालिक ने बकरे की जगह कुत्ता दे दिया हो। ब्राह्मण ने एक हाथ से बकरे की टांग और पूंछ टटोली। कुत्ते की तरह उसकी भी टांगें थीं, उसकी भी पूंछ थी। ब्राह्मण सोचता हुआ तीसरे धूर्त के पास पहुँचा। तीसरा धूर्त भी ब्राह्मण को देखकर बोल उठा, ब्राह्मण देवता, कुत्ते को कंधे पर लादे हुए कहाँ जाओगे? अब तो ब्राह्मण के मन के संदेह ने सत्य का रूप धारण कर लिया। उसने सोचा, पहले आदमी ने भी कहा कंधे पर कुत्ता है, दूसरे आदमी ने भी कहा कंधे पर कुत्ता है, और अब तीसरा आदमी भी कह रहा है कंधे पर कुत्ता है। सचमुच मेरे कंधे पर बकरा नहीं, कुत्ता ही है।
मन में इस विचार के आते ही ब्राह्मण ने बकरे को कंधे से खींचकर पृथ्वी पर फेंक दिया। ब्राह्मण तो बकरे को फेंक कर चलता बना, पर धूर्तों की तो बन आई। उन्होंने बकरे को पकड़ लिया। वे उसे घर ले गए, मारकर खा गए। धूर्त इसी प्रकार अपनी कलाबाजियों से साधारण मनुष्यों को ही नहीं, बुद्धिमानों को भी ठगा करते हैं। कहानी से शिक्षा। धूर्तों से बचकर रहना चाहिए। बड़े बड़े बुद्धिमान भी धूर्तों के चक्कर में पड़ जाते हैं। धूर्तों की बात को सुनकर अच्छी तरह सोचने और समझने के बाद ही काम करना चाहिए। कहानी समाप्त।